नमस्ते बच्चों, साई राम। बच्चों, लास्ट क्लास हमने क्या पढ़ा था? हमने री की मात्रा, ए की मात्रा और ऐ की मात्रा के बारे में पढ़ा था। तो ये है री की मात्रा जो कि वर्णों के नीचे लिखा जाता है। उसके बाद ए की मात्रा जो कि वर्णों के ऊपर लिखा जाता है। उसके बाद ये है ऐ की मात्रा, ये भी वर्णों के ऊपर लिखा जाता है। क्या आपको याद है? ठीक है बच्चों, अभी हम री की मात्रा, ए की मात्रा और ऐ की मात्रा के लिए क्लास वर्क लिखेंगे। तो इसे हम थोड़ा रिवाइज भी कर लेंगे, हमने क्या पढ़ा था लास्ट क्लास, राइट? तो आप अपना क्लास वर्क और पेंसिल लेकर बैठिए, हम लिखेंगे और याद करेंगे कि लास्ट क्लास हमने क्या पढ़ा था। तो बच्चों, ये है री की मात्रा। तो आप हेडिंग लिखिए री की मात्रा और उसके बाद आप लिखिए एक नाम और लिखिए, एक नाम और लिखिए। इसका मतलब है आपको जो नाम दिया गया है इसके लिए आपको और एक नाम लिखना है जो कि री की मात्रा लगाकर है, ठीक है। तो हो गया पहला वाला, आप देखिए फर्स्ट हिरन। ये क्या है? ह, ई की मात्रा, र, न। क्या लिखा गया है? हिरन। हिरन को हम मृग भी कहते हैं। क्या आपको याद है? ये हमने पढ़ा था, हिरन मृग। तो हिरन का और एक नाम है मृग। म, री की मात्रा, ग, मृग। तो लिखिए बच्चों, हिरन मृग। उसके बाद नेक्स्ट है राजा। राजा को हम नृप भी कहते हैं, ये भी हमने पढ़ा था। लिखिए सेकंड, राजा, र आ की मात्रा, ज आ की मात्रा, राजा। और उसके बाद इसका और एक नाम है नृप, न री की मात्रा, प, नृप।
लिख लिया बच्चों। अभी थर्ड वन, ठीक है, क्या है ये? त, ई की मात्रा, न, क, आ की मात्रा, क्या हो गया? तिनका। और तिनका को हम तृण भी कहते हैं। तो आप लिखिए तृण। त, री की मात्रा, ण, तृण। त, री की मात्रा, ण, तृण। ठीक है बच्चों, उसके बाद लास्ट वन आप देखिए किसान। तो आप बोलिए किसान को हम क्या कहते हैं और क्या कहते हैं? कृषक। किसान, कृषक। क, री की मात्रा, श, क, कृषक। ठीक है, और किसान कैसे लिखा गया है? क, ई की मात्रा की, स, आ की मात्रा सा, न, किसान। और किसान को हम कृषक भी कहते हैं। तो आप लिखिए किसान, कृषक। हो गया बच्चों, हिरन, मृग, राजा, नृप, तिनका, तृण, किस, किसान, कृषक। नेक्स्ट, यहाँ पर आपको कुछ चित्र भी बनाना है। ठीक है, चित्र बनाकर आपको जो शब्द दिया, दिया गया है वो भी लिखिए और मैच कीजिए। तो आप लिखिए ए की मात्रा, पहले आप लिखिए ए की मात्रा और उसके बाद मिलन कीजिए। आपको मैच करना है तो लिखिए मिलन कीजिए। उसके बाद आप ये देखिए क्या है, ये रेलगाड़ी है, ये ट्रेन है। ट्रेन को हम रेलगाड़ी बोलते हैं, रेलगाड़ी कहते हैं। तो यहाँ पर देखिए रेलगाड़ी, ठीक है, लिखा गया है, तो हम मैच करेंगे रेलगाड़ी। उसके बाद ये देखिए ये क्या है, ये मेज है, तो हम मैच करेंगे। मेज कहाँ पर लिखा गया है, यहाँ पर देखिए म, ए की मात्रा ज, मेज, तो हम मैच करेंगे। उसके बाद ये क्या है बच्चों, ये पेट है। पेट कहाँ पर लिखा गया है, ये रहा प, ए की मात्रा ट, पेट, तो हम मैच करेंगे।
उसके बाद ये क्या है? ये भेड़ है। और भेड़ कहाँ पर लिखा गया है? अब देखिए यहाँ पर लिखा गया है भेड़। तो हम मैच करेंगे। ठीक है बच्चों, आप लिख लीजिए राइट साइड मेज, भेड़, रेलगाड़ी, पेट। और चित्र भी बनाइए, उसके बाद मैच कीजिए। ठीक है बच्चों, तो ये था ए की मात्रा। नेक्स्ट ऐ की मात्रा। अब हेडिंग लिखिए ऐ की मात्रा। उसके बाद आप लिखिए नीचे दिए शब्दों में से ऐ की मात्रा वाले शब्द ढूंढकर लिखिए। नीचे दिए शब्दों में से ऐ की मात्रा वाले शब्द ढूंढकर लिखिए। तो आप ये सब जो शब्द दिया गया है ये सब लिखिए। उसके बाद इसमें से जो ऐ की मात्रा वाले शब्द हैं वो नीचे लिखिए। ठीक है, तो क्या क्या शब्द दिया गया है? मैदान, सपेरा, हैदराबाद, बेला, गवैया, अपने, पैदल, सपने, शैतान। ऐ की मात्रा वाले शब्द कौन कौन सा है? ये है देखिए मैदान, हैदराबाद, गवैया, पैदल, शैतान। तो पांच शब्द है जो कि ऐ की मात्रा वाले शब्द है, तो आप वो लिखिए। हमने यहाँ पर लिखा है देखिए मैदान, हैदराबाद, गवैया, पैदल, शैतान। तो आप भी वैसे लिखिए। हो गया बच्चों। तो अभी हम ओ की मात्रा पढ़ेंगे। तो ओ की मात्रा और औ की मात्रा, ठीक है। पहले हम पढ़ेंगे ओ की मात्रा। ओ हम कैसे लिखते थे बच्चों? ये ओ, करेक्ट। सो ये है ओ की मात्रा, ठीक है। तो हम कैसे बोलेंगे? क ओ की मात्रा को, ख ओ की मात्रा खो, और ये हम वर्णों के बाद लिखते हैं। ओ की मात्रा हम वर्णों के बाद लिखते हैं, ठीक है।
तो पहला वाला आप देखिए क्या लिखा गया है, ढ ओ की मात्रा ल क, ढोलक। ठीक है, ये है ढोलक। ढ ओ की मात्रा ल क, ढोलक। उसके बाद ये देखिए क ओ की मात्रा य ल, कोयल, कुक्कू। ठीक है, क ओ की मात्रा य ल, कोयल। और उसके बाद ये देखिए ये क्या है, तोता है। तो तोता कैसे लिखा गया है, त ओ की मात्रा त आ की मात्रा, तोता। ठीक है, त ओ की मात्रा त आ की मात्रा, तोता। नेक्स्ट बच्चों देखिए ये क्या है, क्या है ये, मोर है। ठीक है, जो कि हमारा नेशनल बर्ड है। तो कैसे लिखा गया है मोर, म ओ की मात्रा र, मोर। म ओ की मात्रा र, मोर। तो हमने अभी पढ़ा ढोलक, कोयल, फिर तोता, मोर। ठीक है बच्चों, अभी हम और कुछ ओ की मात्रा वाले शब्दों को पढ़ेंगे। ठीक है, तो देखिए ये है नोट, न ओ की मात्रा ट, नोट मीन्स जो पैसा, नोट। ठीक है, नेक्स्ट चोट, च ओ की मात्रा ट, चोट, चोट लगना। फिर कोट, क ओ की मात्रा ट, कोट, जो जैकेट, कोट। ठीक है, फिर वोट, व ओ की मात्रा ट, वोट। नेक्स्ट लाइन आप देखिए, यहाँ पर पहला अक्षर में ओ की मात्रा है और दूसरा अक्षर में आ की मात्रा लगाकर लिखा गया है। भोला, भ ओ की मात्रा ल, आ की मात्रा, भोला। हम बोलते हैं ना भोला भाला, तो भोला। फिर गोला, ग ओ की मात्रा ल, आ की मात्रा, गोला, गोला सर्कल।
फिर मोटा, म, ओ की मात्रा, ट, आ की मात्रा, मोटा, ठीक है? म, ओ की मात्रा, ट, आ की मात्रा, मोटा। और उसके बाद छोटा, छ, ओ की मात्रा, ट, आ की मात्रा, छोटा, ठीक है? उसके बाद ये देखिए, तीन अक्षर वाले शब्द हैं। मोटर, म, ओ की मात्रा, ट, र, मटर। तो भाई क्या है मोटर। म, ओ की मात्रा, ट, र, मोटर। उसके बाद जोकर, ज, ओ की मात्रा, क, र, जोकर। उसके बाद बोतल, ब, ओ की मात्रा, त, ल, क्या हो गया? बोतल। और लास्ट ये क्या है? कोयल, कुकू, क, ओ की मात्रा, य, ल, कोयल। ठीक है बच्चों, अभी हम ये पढ़ेंगे, पढ़कर प्रैक्टिस करेंगे। यहाँ पर जो लिखा गया है, बहुत सारे ओ की मात्रा वाले शब्द हैं। ये वाक्यों में नाचो गाओ होली है, तो हम क्या पढ़ेंगे? नाचो गाओ होली है। देखिए यहाँ पर नाचो, च ओ की मात्रा लिखा गया है, नाचो, ठीक है। फिर गाओ, होली है, ह ओ की मात्रा, ठीक है, ल ई की मात्रा, होली। तो होली एक त्योहार है, ये रंगों की त्योहार है। तो आप भी होली खेलते हैं। चलिए देखते हैं क्या लिखा गया है। होली का दिन था, होली का दिन था, सभी जानवर चुपचाप बैठे थे। होली का दिन था और सभी जानवर चुपचाप बैठे थे। तोता और कोयल पेड़ पर बैठे बैठे थे। देखिए यह है तोता, इधर है कोयल, दोनों पेड़ पर बैठे थे। तोते ने खरगोश पर पानी डाल दिया। फिर तोते ने क्या किया? खरगोश पर पानी डाल दिया, ठीक है। कोयल ने उसके ऊपर गुलाल डाल दिया। कोयल ने खरगोश के ऊपर देखिए पीला रंग का गुलाल डाल दिया, तो खरगोश पीला हो गया, क्योंकि कोयल पीला रंग का गुलाल डाल दिया तो खरगोश अभी पीला हो गया, पीला रंग का हो गया। यहाँ पर ओ की मात्रा वाले शब्द है होली, तोता, कोयल, खरगोश, हो गया, यहाँ पर खरगोश, ये सब ओ की मात्रा वाले शब्द हैं। तो हम और कुछ लाइनें पढ़ेंगे, ठीक है। तो लोमड़ी बोली होली है भाई होली है। हम भी ऐसे कहते हैं ना जब होली खेलते हैं तो हम क्या कहते हैं? होली है भाई होली है। वैसे ही लोमड़ी बोली होली है भाई होली है, नाचो गाओ होली है, नाचो गाओ होली है। फिर सबने एक दूसरे को गुलाल लगाया, गुलाल का रंग लगाया एक दूसरे को। सबने एक दूसरे को गुलाल लगाया। घोड़े ने ढोल बजाया। कौन ढोल बजाया? घोड़े ने। देखिए यहाँ पर घोड़ा ढोल बजा रहा है। मोर खुश होकर नाचा। मोर भी खुश हो गया और वो नाचने लगा। सब गाने लगे, नाचो गाओ खुशी मनाओ होली का दिन आया है। तो सब क्या गाने लगे? नाचो गाओ खुशी मनाओ होली का दिन आया है। ठीक है, समझ में आया बच्चों? तो हम देखेंगे यहाँ पर ओ की मात्रा वाले बहुत सारे शब्द हैं, जैसे लोमड़ी, बोली, होली, नाचो गाओ, को, घोड़े, ढोल, मोर, होकर, नाचो गाओ मनाओ, होली है, होली का दिन, ठीक है, होली। उसके बाद हाँ तो आप ये पढ़कर प्रैक्टिस कीजिए। बच्चों यहाँ पर देखिए, चित्र को देखकर उससे उसके पहले अक्षर में ओ की मात्रा चिन्ह लगाकर नए शब्द बनाइए। तो यहाँ पर तीन चित्र दिया दिए गए हैं। आ, सभी चित्रों का पहला वाला अक्षर हम लेंगे और सबसे पहला जो अक्षर है उस पर हम ओ की मात्रा लगाकर लिखेंगे और एक नया शब्द बनाएंगे। बच्चों ये क्या है? बतख। तो बतख का पहला अक्षर क्या है? ब, जिस पर हम ओ की मात्रा लगाएंगे, ठीक है। उसके बाद ये क्या है? ये तलवार है, तो पहला अक्षर है त। और ये कौन है? ये लड़का है, तो पहला अक्षर है ल। बच्चों देखिए एक नया शब्द बन गया और ये क्या बना? बोतल, ठीक है, क्या बन गया? बोतल।
वैसे ही आप नेक्स्ट देखिए, ये क्या है बच्चों? ये डमरू है। तो पहला अक्षर ड और हम पहला अक्षर पर ओ की मात्रा लगाएँगे, जैसे कि ओ की मात्रा लिखा गया है। उसके बाद ये क्या है? ये लड़की है तो पहला अक्षर है ल और यहाँ पर ई की मात्रा लगाकर हम क्या लिखेंगे? डोली। ठीक है, क्या हो गया नया शब्द? डोली। उसके बाद ये देखिए, ये क्या है बच्चों? ये अदरक है। अदरक का पहला अक्षर है अ, तो हम ओ की मात्रा लगाकर लिखेंगे तो हो गया ओ। उसके बाद ये कौन है? ये खरगोश है, तो पहला अक्षर ख। ठीक है, और ये क्या है बच्चों? ये लट्टू है। लट्टू तो पहला अक्षर है ल और यहाँ पर ई की मात्रा दिया गया है तो हम वो भी लगाएंगे। तो क्या हो गया बच्चों? ओखली। क्या हो गया? ओखली। तो हम तीन नए शब्दों को बना लिए। पहला शब्द बोतल, फिर डोली, फिर ओखली। समझ में आया बच्चों? अभी हम औ की मात्रा पढ़ेंगे। हमने अभी ओ की मात्रा पढ़ा, अभी हम औ की मात्रा पढ़ेंगे। ये है नौका। न, औ की मात्रा, क, आ की मात्रा, नौका। उसके बाद हथौड़ा। ह, थ, औ की मात्रा, ड, आ की मात्रा, हथौड़ा, हमर, हथौड़ा। ठीक है। नेक्स्ट कौवा। क, औ की मात्रा, आ, कौवा, क्रो। ठीक है। क, औ की मात्रा, आ, कौवा। उसके बाद चौकीदार, वॉचमैन। कैसे लिखा गया है चौकीदार? च, औ की मात्रा, क, ई की मात्रा, द, आ की मात्रा, र, चौकीदार।
ठीक है बच्चों तो हमने क्या क्या पढ़ा? नौका, हथौड़ा, कौवा, चौकीदार। अभी और कुछ शब्द भी दिया गया है जो कि हम पढ़कर प्रैक्टिस करेंगे। क, औ की मात्रा न, कौन कौन, ठीक है। म, औ की मात्रा न, मौन। मौन मीन्स बात ना करना, मौन रहना। दौड़, द, औ की मात्रा ड, दौड़, दौड़ना, दौड़। उसके बाद न, औ की मात्रा क, आ की मात्रा नौका। उसके बाद मौका, म, औ की मात्रा क, आ की मात्रा मौका। मौका क्या है? एक चांस, मौका। उसके बाद चौका, च, औ की मात्रा क, आ की मात्रा चौका, ठीक है, मीन्स फोर, चौका। उसके बाद सौरभ, स, औ की मात्रा र, भ, सौरभ। उसके बाद गौरव, ग, औ की मात्रा र, व, गौरव, सौरभ, गौरव। उसके बाद कौशल, क, औ की मात्रा स, ल, कौशल। सौरभ, गौरव, कौशल। उसके बाद लास्ट लाइन आप देखिए, फौलाद, फ, औ की मात्रा ल, आ की मात्रा द, फौलाद। उसके बाद औलाद, अ, औ की मात्रा ल, आ की मात्रा द, औलाद। उसके बाद खोलना, ख, औ की मात्रा ल, न, आ की मात्रा, खोलना। ठीक है बच्चों, आप भी पढ़कर ये सब शब्द प्रैक्टिस कीजिए और अभी हम कुछ वाक्य पढ़ेंगे। और मौसी का घर, मौसी का घर, ठीक है। सौरभ और गौरव मौसी के घर बिजनौर गए, मौसी का घर बिजनौर गए। मौसी पकौड़ी और कचौड़ी लाई, तो मौसी क्या लाई? पकौड़ी और कचौड़ी लाई। मौसा जी उनके लिए खिलौने लाए, तो मौसा जी भी उनके लिए खिलौने लाए।
सभी ने बड़े शौक से कचौड़ी और पकौड़ी खाई। बहुत शौक से कचौड़ी और पकौड़ी खाई। तो क्या आपको भी पकौड़ी और कचौड़ी अच्छा लगता है? जैसे कि सौरभ और गौरव को। ठीक है। तो आप देखिए पहला लाइन, सौरभ और गौरव मौसी के घर बिजनौर गए। यहाँ पर औ की मात्रा वाले शब्द सौरभ और गौरव, मौसी बिजनौर। ठीक है। सेकंड लाइन, मौसी पकौड़ी और कचौड़ी लाई। तो मौसी, पकौड़ी और कचौड़ी, ये सब औ की मात्रा वाले शब्द है। मौसा जी उनके लिए खिलौने लाए। मौसा जी खिलौने, ये औ की मात्रा वाले शब्द है। सभी ने बड़े शौक से कचौड़ी और पकौड़ी खाई। तो शौक, कचौड़ी और पकौड़ी, ये सब औ की मात्रा वाले शब्द है। तो बच्चों, अभी हम चित्र के सही नाम पर टिक लगाएंगे। ठीक है। तो ये क्या है? ये पौधा है, तो हम यहाँ पर टिक लगाएंगे। देखिए क्या लिखा गया है, पौधा चौका मौका, चौका मौका। तो हम पौधा पर टिक लगाएंगे। ठीक है। उसके बाद नौका कौवा चौका। तो ये क्या है? ये कौवा है, तो हम कौवा पर टिक लगाएंगे। नेक्स्ट, गौरी तौलिया तौला। तो ये क्या है? ये तौलिया है, तो हम यहाँ पर टिक लगाएंगे। नेक्स्ट, खिलौना पौधा नौका। ये क्या है? ये खिलौना है, तो हम खिलौना पर टिक लगाएंगे। हो गया। नेक्स्ट, अभी हम मैच करेंगे। सही वर्णों को मिलाकर शब्द तक रेखा खींचिए। तो देखिए हम कैसे करेंगे। लो और उसके बाद क आ की मात्रा ये या फिर क ई की मात्रा। देखिए क ई की मात्रा लौकी, ये देखिए लौकी, ल औ की मात्रा क ई की मात्रा लगाकर क्या लिखा गया है? लौकी। उसके बाद च औ की मात्रा, ठीक है, तो चौकी, च औ की मात्रा क ई की मात्रा, ठीक है। नेक्स्ट म औ की मात्रा क आ की मात्रा क्या हो जाएगा? मौका। म औ की मात्रा क आ की मात्रा मौका। उसके बाद न औ की मात्रा क आ की मात्रा हो जाएगा नौका, ठीक है। न औ की मात्रा क आ की मात्रा नौका, ठीक है। तो हो गया मैच बच्चों। आप भी ये मैच करके प्रैक्टिस कीजिए और अच्छे से ओ की मात्रा औ की मात्रा वाले शब्द और वाक्यों को पढ़िए, ठीक है। तो ओ की मात्रा और औ की मात्रा वाले शब्दों को पढ़िए और प्रैक्टिस कीजिए। तो धन्यवाद बच्चों।